जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज हम डिस्कस करेंगे daily mix GK top 15 plus question HP police exam के लिए। ये हमारा पार्ट 17 रहेगा। अगर आपने अभी तक हमारे प्रीवियस क्लासेस नहीं देखी हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन के ऊपर जाके आप उनको देख सकते हैं। इस वीडियो में हम मिक्स जीके के टॉप 15 प्लस क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जिसमें हिमाचल जीके, इंडिया जीके और जनरल साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रहेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स भी स्टार्ट हो चुका है, जो कि आपको 100% श्योर सक्सेस दिलवाने में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा और हिमाचल पुलिस एग्ज़ाम को क्रैक करने में के लिए काफ़ी हेल्पफुल आपके लिए बेसिक फाउंडेशन का कोर्स रहने वाला है। आप अपनी तैयारी इसमें बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। तो 100% श्योर सक्सेस के लिए आप अपना बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज़रूर ज्वाइन करें Vijaypath Defence Education में। तो फर्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, हिमाचल प्रदेश की कल्याण सोना और सोनालिका किस फसल की किस्में हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी बार क्वेश्चन ये HP_SSC के द्वारा पूछा गया है। तो हिमाचल प्रदेश की जो कल्याण सोना और सोनालिका फसलें हैं, ये किस फसल की किस्में हैं? तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, गेहूं की जो है मतलब बीट की ये दो मुख्य फसलें हैं, कल्याण सोना और सोनालिका। जैसे कुफरी जो है वो हमारी आलू की एक मुख्य फसल है। नेक्स्ट वन है, भावा जल विद्युत परियोजना किस जिले में स्थित है? तो भावा जल विद्युत परियोजना किन्नौर जिले में स्थित है और जल विद्युत परियोजना से क्वेश्चन आपके मोस्ट इम्पोर्टेंट आपके लिए बनते हैं। ये जो है हमारा ये सतलुज नदी पर स्थित है, जो कि हिमाचल की सबसे बड़ी नदी है और इसकी टोटल कैपेसिटी की बात करें तो 120 मेगावाट की जो है ये हमारी विद्युत जल परियोजना हिमाचल प्रदेश में बनी हुई है। नेक्स्ट वन है, जीएसटी लागू करने वाला भारत का अंतिम राज्य कौन सा था? तो जीएसटी जो है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अप्लाई करवाया गया था 2017 में, जिसको सबसे पहले लागू किया गया था असम के द्वारा और सबसे अंतिम में लागू किया गया था जम्मू एंड कश्मीर के द्वारा। तो अगर वर्तमान की बात करें तो जम्मू एंड कश्मीर जो है ये हमारा राज्य से केंद्र शासित प्रदेश इसको बनाया गया है। नेक्स्ट वन है, संस्कृत भाषा को राजकीय भाषा का दर्जा देने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो संस्कृत भाषा को उस राज्य की राजकीय भाषा घोषित करने वाला जो भारत का पहला राज्य है उसका नाम है उत्तराखंड। काफ़ी सारे स्टूडेंट यहाँ पे अगर हिमाचल ऑप्शन में है तो उसको टिक कर देते हैं, बट इसका जो सही आंसर है वो है हमारा उत्तराखंड। आपको बताना है कि उत्तराखंड के नए सीएम कौन बनाए गए हैं। हाल ही में दो दिन पहले उत्तराखंड के सीएम को चेंज किया गया था, तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि वहाँ के नए सीएम कौन बनाए गए हैं। नेक्स्ट वन है, हिमाचल प्रदेश के ज़िले में पहली बार सॉरी हिमाचल प्रदेश में पहली बार इन्वेस्टर मीट का आयोजन किया गया था। तो किस ज़िले में जो है वो पहली बार इन्वेस्टर मीट का आयोजन किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और Kangra के धर्मशाला नामक स्थान पर ये किया गया था आठ और नौ नवंबर 2019 को, जिसमें काफ़ी सारे प्रोजेक्ट जो थे वो हिमाचल के लिए बनाए गए थे, जिनसे काफ़ी ज़्यादा रेवेन्यू जो है वो हिमाचल प्रदेश को मिलने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो नीति आयोग के पहले अध्यक्ष जो हैं वो है नरेंद्र मोदी। वर्तमान के भी नीति अध्यक्ष के नीति आयोग के अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी। नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो होते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर। अगर नीति आयोग की बात करूं 2015 में इसको चलाया गया था और ये जो है ये योजना आयोग का एक नया नाम रखा गया है। मतलब 1950 में जो प्लानिंग कमीशन चलाया गया था उसी को खुद 2015 में चेंज करके नीति आयोग उसका नाम रखा गया। और योज, योजना आयोग और नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं वो होते हैं नरेंद्र सॉरी भारत के प्रधानमंत्री। तो वर्तमान के जो नीति आयोग के अध्यक्ष हैं उनका नाम है नरेंद्र मोदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनरल साइंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए रहेगा, पानी का फ्रीजिंग पॉइंट कितना होता है? तो पानी का फ्रीजिंग पॉइंट होता है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। अब स्केल से मैं आपको एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे बताता हूँ। जो टोटल स्केल होती हैं वो होती हैं हमारे पास फोर। जैसे फर्स्ट वन डिग्री सेल्सियस आती है, सेकंड आपने सुनी है केल्विन है, उसके बाद हमारे पास फारेनहाइट आती है और लास्ट वन जो है वो आती है हमारी रीमर स्केल। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चार स्केलें हमारे पास मुख्य तौर से आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिलासपुर रियासत के किस राजा के शासनकाल को स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? तो बिलासपुर रियासत के ऐसे कौन से राजा हुए थे जिनके शासनकाल को स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? तो उनका नाम है हीरा चंद। हीरा चंद जो थे वो बिलासपुर रियासत के एक राजा रहे थे जिनके कार्यकाल को जो है पूरे बिलासपुर में स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल का पांचवा जिला कौन सा बना था? तो हिमाचल का जो पांचवा जिला बना था वो था बिलासपुर। चार जिले थे, सुना ही होगा आपने, महासू उसमें एक मुख्य जिला हमारा बनता था और पांचवा जिला जोड़ा गया हिमाचल में बिलासपुर। नेक्स्ट वन है, कुल्लू के किस शहर को छोटी काशी के नाम से जाना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर यहाँ पे हिमाचल की छोटी काशी के बारे में पूछा गया होता तो हम मंडी को जानते हैं, मंडी को जो है वो छोटी काशी के नाम से जाना जाता है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा सा आपके लिए यूनिक बनाया गया है। कुल्लू का ऐसा कौन सा शहर है जिसको छोटी काशी के नाम से जानते हैं? तो कुल्लू का ही एक निरमंड शहर है जिसको छोटी काशी के नाम से जाना जाता है। अगर हिमाचल की बात की होती तो यहाँ पे मंडी आपका आंसर रहने वाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kangra के ब्रिजेश्वरी मंदिर को किसने लूटा था? तो Kangra में एक काफ़ी फेमस मंदिर है ब्रिजेश्वरी मंदिर, जिसको लूटा गया था महमूद गजनवी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिब्बती समुदाय के दलाई लामा हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में कब आए थे? तो तिब्बती समुदाय के जो दलाई लामा है वर्तमान के, जो कि उनके चौदहवें गुरु हैं, फोर्टीन्थ गुरु हैं उनके, उनका नाम है तेंजिन ग्यात्सो, जो कि 1959 में धर्मशाला आए थे और 1989 में उनको शांति के लिए नोबेल पुरस्कार भी दिया गया था। काफ़ी बार ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। आई होप आपके जितने भी इसके इंपॉर्टेंट तीन या चार क्वेश्चन बनते हैं वो आप यहाँ से क्लियर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में सबसे कम लघु उद्योग हैं? काफ़ी छोटी छोटी फैक्ट्रियाँ जो हैं वो हिमाचल का ऐसा कौन सा ज़िला है जहाँ पर लगाई गई हैं? सबसे कम की बात कर रहे हैं तो वो है हमारा किन्नौर। और सबसे ज़्यादा अगर फैक्ट्रियों की बात करें, लघु फैक्ट्रियों की बात करें तो उसका नाम है हमारा Kangra. Kangra में सबसे ज़्यादा छोटी छोटी फैक्ट्रियाँ जो हैं लघु उद्योग लगाए गए हैं। और अगर सबसे ज़्यादा फैक्ट्रियों की बात करें कि इंडस्ट्री हब के नाम से किसे जानते हैं तो वो है हमारा बद्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमीरपुर के सुजानपुर में ब्रज जैसी होली का त्यौहार किस राजा ने शुरू करवाया था? पिछली बार यहीं से मैंने आपको एक क्वेश्चन बनाया था, वहाँ पे क्वेश्चन था आपका हिमाचल का सबसे बड़ा खेल मैदान कहाँ पे है, तो वो है हमारा सुजानपुर के हमीरपुर में। और इसी से मैंने आपको ये क्वेश्चन भी रीड रीड करवाया था कि सुजानपुर में वज्र जैसी होली का त्यौहार जो है वो राजा संसार चंद के द्वारा शुरू करवाया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए रहने वाला है। लास्ट क्वेश्चन है वीडियो का, हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में सबसे अधिक अंगूर पाए जाते हैं? तो हिमाचल का ऐसा कौन सा ज़िला है जहाँ पे सबसे अधिक अंगूर पाए जाते हैं? उस ज़िले का नाम है किन्नौर। किन्नौर के रिब्बा में सबसे अधिक अंगूर पाए जाते हैं।
सो आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप हमें सोशल मीडिया के ऊपर ज़रूर फॉलो करें, व्हाट्सएप ग्रुप के साथ ज़रूर जुड़ें, जिसमें आपको डे टू डे के current affair, PDF, study material, H P G के नोट्स और साथ में जॉब अलर्ट आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप इसको इजीली ज्वाइन कर सकते हैं। और सारी की सारी जो यहाँ पे आपको मटेरियल रहेगा वो फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर रहने वाला है। अगर आपने अभी तक हमारी वीडियोस नहीं देखी हैं तो ऊपर प्लेलिस्ट पे जाके आई बटन, सॉरी आई बटन पे प्लेलिस्ट का ऑप्शन है, जहाँ से आप इनको वीडियोस को देख सकते हैं और अपने नोट्स बना सकते हैं। हमारा हिमाचल पुलिस का एडवांस बैच भी स्टार्ट हो चुका है, जो कि मिशन 2021 आपके लिए रहेगा, क्योंकि काफ़ी टाइम बाद हिमाचल पुलिस की वैकेंसी जो है वो आने वाली है। तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा हमारा हिमाचल पुलिस का एडवांस बैच, जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। सो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। मिलेंगे जल्दी ही नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।